इस एपिसोड में दोस्तों बात करने वाले हैं syrma S G S technology limited के बारे में। लास्ट टाइम भी हमने डिस्कशन करा था and somewhere close down to 400 के टारगेट्स के बारे में बात करी थी। बहुत अच्छा लगा, आज काफ़ी सारे जनों ने उस पर इस वीक में प्रॉब्ली काफ़ी सारे जनों ने कमेंट करा उस पर लेके एंड वो वाले एपिसोड को भी आप जाकर देख सकते हैं। देखो अब फर्दर आउटलुक क्या है, वहाँ पे मेन फोकस करते हैं। सबसे पहले आपको ये देखना है कि एक बहुत छोटा सा जोन, सबसे थोड़ा सा चार्ट्स पर डिस्कशन करते हैं ताकि आपको एक ब्रॉड आउटलुक मिल जाए और उसके बाद फंडामेंटल्स को डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले आपको एक चीज़ समझनी है कि स्टॉक में जो रैली आई है अभी इन परसेंटेज पॉइंट्स की बात करते हैं अगर हम आइडल रेजिस्टेंस से, तो वो थर्टी सेवन फोर्टी परसेंट की रैली है, which is not as much, मतलब अपसाइड अभी भी स्टॉक में है, बट अभी होगा क्या उसका डिस्कशन करना है। देखो बिजनेस क्या है कंपनी का, company provides integrated services and solution to original manufacturers, O E M जिसे हम लोग बोलते हैं, और प्रोडक्ट कंसेप्ट हो गया, मतलब ब्रॉडली जो है टेक बिजनेस के अंदर कंपनी एंगेज्ड है, इलेक्ट्रॉनिक एंड टेक, एंड इनका एआई आने वाले समय में इनके लिए एक क्रूशियल प्ले हो सकता है, आज भी यूज़ करती है कंपनी को। बट अगर आप फर्दर आउटलुक देखोगे, देखो मिड कैप साइज कंपनी है, ग्रोथ यहाँ पे जल्दी आती है, आठ हज़ार करोड़ की कंपनी सोलह हज़ार करोड़ होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाती है, तो वो एक फैक्टर है। बट हाँ, अगर आप यहाँ से हंड्रेड परसेंट की अपसाइड करंट लेवल से देखते हैं तो अभी के लिए थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि मार्केट को भी थोड़ा सा एडजस्ट होने दीजिए। यहाँ पे एक ब्रीदर मिलेगा स्टॉक को, क्योंकि जिस तरीके से रैली आई है स्टॉक में, देखो बाईस मई के बाद से जिस तरीके से स्टॉक चल के सोलह जून तक चालीस परसेंट का रिटर्न मिला है, तो एक छोटा सा ब्रीदर हम एक्सपेक्ट करते हैं यहाँ पे मिलेगा। एंड यहाँ पे फर्दर ड्राइव क्या करेगा, देखो सेल्स अच्छी आई यहाँ पे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा कम था इन्फ्लेशन की वजह से, बट एक आध परसेंट ही था, इसलिए कोई ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं है। बॉटम लाइन के अंदर अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिली। तो यहाँ से अब कहने का मतलब क्या है, यहाँ से आपको एक फैक्टर ये समझना है कि आगे जो ड्राइव करेगा स्टॉक को वो होंगे अब क्वार्टरली रिजल्ट्स इसके, बजाय कि यहाँ से और ज़्यादा अगर हम लोग समझें कि पहले देखो वैल्यूएशन का एक्सपेंशन आता है, वो यहाँ पे आपको देखने को मिल गया। रिजर्व्स अच्छे हैं, बोरोइंग्स थोड़ी सी बढ़ाई है, बट ठीक है given the stage of the company यहाँ पे बोरोइंग्स इस लेवल की रहती हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो आप देखोगे कि डी आई एस ने स्टेक ऐड करा है, पब्लिक के पास में स्टेक कम हुआ है, which is a good thing. But आपको चार्ट्स पे ये समझना है कि अगर आप करंट लेवल पे पोजीशन बनाना चाह रहे हैं तो हमें आइडियली लगता है, देखो यहाँ से स्टॉक अगर दस पंद्रह परसेंट और ऊपर भी चल, जा सकता है, वो बात नहीं है, बट आइडली हमें लगता है आपको एक ब्रीदर का वेट करना चाहिए, एक दोबारा से ऐसे स्मॉल बॉक्स कंसोलिडेशन जोन आएगा उसका वेट करना चाहिए, एंड उसके बाद में जो है एक थोड़े से ज़्यादा सूटेबल पोजीशन, एक वायबल पोजीशंस की तरफ आप हेड कर पाएंगे, एंड वहाँ पे पोजीशन बनाना ज़्यादा सूटेबल रहेगा as compare to this level. And अभी के लिए देखो हमें लगता है कि स्टॉक के अंदर यहाँ से जैसा हम लोगों ने अगेन बात करी दस पंद्रह परसेंट की रैली आ भी जाती है, इवन ट्वेंटी परसेंट की भी रैली आ जाती है, तो it is something not big, उसमें कोई वो बहुत बड़ी चीज़ नहीं होगी, तो वैसे करके देखना चाहिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी।
लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, पसंद आया तो। फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।